दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल पे। आज हम दोस्तों class 11th biology का जो syllabus है सेशन 2024 और 25 के लिए वो देखने वाले हैं। ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि इस, इस वीडियो में आपको सारा पता चल जाएगा किस यूनिट में से कितने मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, प्रैक्टिकल किस किस तरीके से प्रैक्टिकल के मार्क्स होंगे, ठीक है। तो Mid term का क्या syllabus होगा, Annual Exam का क्या होगा, पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूँ, 70 नंबर का जो है biology में थ्योरी का एग्जाम होता है, 30 नंबर होते हैं प्रैक्टिकल के। तो प्रैक्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप biology की बात करें, चाहे आप फिजिक्स या chemistry की बात करें, ठीक है दोस्तों। तो अब दोस्तों मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ। तो यून-, आपकी दोस्तों टोटल 5 यूनिट्स हैं। यूनिट 1 जो है डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, इसमें से 15 नंबर के क्वेश्चन आएंगे आपके Annual Exam में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यूनिट 2 जो है structural organisation in plants and animals, इसमें से 10 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। यूनिट थर्ड है सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, 15 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। यूनिट 4 है प्लांट फिजियोलॉजी, 12 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। यूनिट 5 है ह्यूमन फिजियोलॉजी, 18 नंबर के क्वेश्चन आएंगे। तो ये टोटल बनता है 70, और ये आपका एक तरीके से ब्लूप्रिंट है दोस्तों Annual Exam के लिए। तो किस चैप्टर में से, किस यूनिट में से आपको ज़्यादा पढ़ना है, यहाँ से आप देख के पता लगा सकते हैं, ठीक है। जिसकी वेटेज ज़्यादा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट यूनिट्स हैं। अब एक एक करके मैं आपको syllabus बताता हूँ। सबसे पहले आपको बताता हूँ मैं Mid term exam का syllabus. तो यूनिट 1 जो है हमारी डाइवर्सिटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, जिसमें से 15 नंबर का आएगा Annual Exam में। उसमें चैप्टर 1 है द लिविंग वर्ल्ड, उसके नीचे जो टॉपिक्स लिखे हैं दोस्तों, तो उस चैप्टर में से आपको बस वही वाले टॉपिक्स पढ़ने हैं। फिर है chapter 2 biological classification, chapter 3 है प्लांट किंगडम, चैप्टर 4 है एनिमल किंगडम। तो यूनिट 1 जो है दोस्तों, इसमें ये चार यूनिट, ये चार चैप्टर्स हैं, ये आपको पढ़ना है। अब इन चार चैप्टर्स में से कौन-कौन से प्रैक्टिकल हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं, 3 प्रैक्टिकल लिखे हैं, तो ये आप देख लीजिएगा। फिर है unit 2 structural organisation in plants and animals, जिसमें से 10 नंबर के क्वेश्चन आएंगे Annual Exam में। इसमें कौन-कौन से चैप्टर हैं, chapter number 5 morphology of flowering plants, chapter number 6 anatomy of flowering plants, chapter number 7 structural organisation in animals. तो ये जो 3 चैप्टर मैंने आपको बताए ये यूनिट 2 के हैं। इसमें कौन-कौन से प्रैक्टिकल हैं, 3 प्रैक्टिकल हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर आता है unit third cell structure and function, जो 15 नंबर का है Annual Exam के लिए। उसमें है chapter number 8 cell the unit of life. तो यहाँ तक का जो मैंने आपको syllabus बताया दोस्तों, यानी कि 1 से लेके 8 तक के जो चैप्टर्स हैं, ठीक है, ये आपका Mid term exam का syllabus है। यानी 8 चैप्टर आपके Mid term exam में आ रहे हैं, जो आपको 13 सितंबर तक कंप्लीट करना है, फिर उसका रिवीजन करना है, फिर आपका जो Mid term exam होगा उसमें इन्हीं 8 चैप्टर से क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों, आप समझ गए होंगे। फिर जब आपका Mid term exam खत्म हो जाएगा उसके बाद आपको क्या पढ़ना है अब वो देखते हैं। तो यूनिट थर्ड में ही दोस्तों चैप्टर 9 है बायोमोलिक्यूल्स, ये आपको पढ़ना है Mid term के बाद।
चैप्टर टेन है cell cycle and cell division, ये भी आपको पढ़ना है Mid term exam के बाद। अब यूनिट थर्ड में से कौन कौन से प्रैक्टिकल आ रहे हैं, तो ये सारे प्रैक्टिकल आ रहे हैं, दो प्रैक्टिकल, ठीक है दोस्तों। फिर आता है यूनिट फोर प्लांट फिजियोलॉजी, जो बारह नंबर का है Annual Exam के लिए। उसमें chapter number thirteen photosynthesis in higher plants, chapter number fourteen respiration in plants, chapter fifteen है प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। तो ये तीन चैप्टर है इस यूनिट में से जो आपको Mid term के बाद पढ़ना है। प्रैक्टिकल आप यहाँ देख सकते हैं, छः प्रैक्टिकल हैं यहाँ पे। फिर है यूनिट फाइव ह्यूमन फिजियोलॉजी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो अट्ठारह नंबर का है। इसमें चैप्टर नंबर सत्रह है breathing and exchange of gases, chapter अट्ठारह है दोस्तों body fluids and circulation, chapter nineteen है दोस्तों excretory products and their elimination, chapter number twenty है locomotion and movement, chapter twenty one है न्यूरन कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, फिर चैप्टर नंबर ट्वेंटी टू है दोस्तों केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन, ठीक है। तो ये जितने चैप्टर्स हैं इस यूनिट में से ये आपको Mid term के बाद पढ़ने हैं। पांच प्रैक्टिकल दिए हुए हैं, ये भी आपको जो है Mid term के बाद ही करवाए जाएंगे। तो आपको एक बार मैं फिर से दोस्तों बता देता हूँ, चैप्टर वन से लेके one two three four five six seven और एट, ये एट चैप्टर्स जो हैं दोस्तों आपके ये Mid term exam में आ रहे हैं, आप यहाँ देख सकते हैं अच्छे से। फिर Mid term खत्म होने के बाद chapter nine ten thirteen fourteen fifteen, ठीक है, तो पांच चैप्टर यहाँ हो गए। Sixty seventeen eighteen nineteen twenty twenty one और ट्वेंटी टू, यानी कि छः, यानी कि टोटल ग्यारह चैप्टर आपको Mid term के बाद पढ़ने हैं और आठ चैप्टर आपको Mid term से पहले पढ़ने हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा दोस्तों। ये आपका syllabus था, आप अच्छे से समझ गए होंगे। प्रैक्टिकल का भी यहाँ पे syllabus दिया हुआ है तो आप उसको भी देख सकते हैं। हर चैप्टर के नीचे जो जो टॉपिक्स लिखे हैं बस आपको वही पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। अब बात आती है, ये तो सत्तर नंबर का हो गया, यानी कि थ्योरी का किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन है, syllabus किस तरीके से है। अब जो तीस नंबर आपके प्रैक्टिकल के होते हैं उसमें आपको क्या करना होता है, प्रोजेक्ट बना के सबमिट करना होता है, ठीक है। और एक और चीज़ दोस्तों कि जो आपको जितने मैंने आपको चैप्टर्स बताए ये सारे जो syllabus है इकतीस जनवरी तक कंप्लीट करना है। फिर आपका फरवरी या मार्च में जो आपका Annual Exam होता है उसमें टोटल सारे चैप्टर्स आने वाले हैं, यानी ग्यारह प्लस आठ टोटल नाइनटीन चैप्टर्स आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। अब प्रैक्टिकल की बात कर लेते हैं। तीस नंबर आपका प्रैक्टिकल का होता है, मैंने आपको बताया। तो A one major experiment part A, part A में से आपको एक कोई मेजर एक्सपेरिमेंट करना होगा, पाँच नंबर का होगा। माइनर एक्सपेरिमेंट पार्ट ए में से करना होगा, ये चार नंबर का होगा। स्लाइड प्रिपरेशन पार्ट ए ये पाँच नंबर का होगा। स्पॉटिंग पार्ट बी सात नंबर का होगा। प्रैक्टिकल रिकॉर्ड यानी आपको प्रैक्टिकल जो आपने फाइल बनाई है उस पर वाइवा होगा, ये चार नंबर का होगा। प्रोजेक्ट बनाना होगा और उस पर वाइवा होगा, ये पाँच नंबर का होगा। तो टोटल ये तीस नंबर बनते हैं। अब पार्ट ए क्या है, पार्ट बी क्या है, ये दोस्तों आपके टीचर आपको अच्छे से बता देंगे जब आपको प्रैक्टिकल करवाया जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आपको बता देंगे कि कौन-कौन से जो आपके एक्सपेरिमेंट आपके प्रैक्टिकल एग्जाम में आने वाले हैं, पार्ट ए में क्या क्या है, पार्ट बी में क्या क्या है। तो बाकी मैंने आपको syllabus तो सारा समझा दिया दोस्तों। ये तीस नंबर जो है प्रैक्टिकल का डिस्ट्रीब्यूशन, उसके ऊपर जो सारे चैप्टर्स हैं मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से आपको पढ़ना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने पूरा जो syllabus है biology class 11 का देख लिया होगा। आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट के syllabus के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you again and thanks for watching.